प्रश्न पाँच, सर्वसमिकाओं के प्रयोग से निम्नलिखित में प्रत्येक का विस्तार करें। तो प्रश्न पाँच का पहला, x प्लस दो वाई प्लस चार जेड, एक्स प्लस दो वाई प्लस चार जेड, एक्स प्लस दो वाई प्लस चार जेड का होल स्क्वायर। तो सर्व समिकाओं के प्रयोग से इसका विस्तार करना है, तो a plus B plus C का होल स्क्वायर के सूत्र पे इसको लगाएंगे। ठीक है, तो देखिए a plus B plus C का होल स्क्वायर बराबर होता है a square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. ठीक है, यही सूत्र अभी सब में प्रयोग होगा प्रश्न पाँच में। ठीक है, a plus B plus C का होल स्क्वायर बराबर a square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. तो a plus B plus C का होल स्क्वायर, तो ए के जगह पे एक्स है, बी के जगह पे दो वाई। ठीक है, ए यहाँ पे कौन है, एक्स है, बी कौन है, दो वाई है, और सी है चार जेड। तो इसको लिखेंगे ए स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर, तो एक्स का स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर यानी दो बाई का स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, तो चार जेड का स्क्वायर, तो A square plus B square plus C square plus two A B यानी दो गुना, तो दो गुना दो गुना ए बी, तो एक्स गुना दो बाई। तो देखिए जब भी एक्स बाई को गुना करना रहे, जैसे यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे दो बाई है, यहाँ पे दो है, तो एक बिंदु से भी गुना को दर्शाते हैं। तो दो गुना एक्स गुना बाई यानी दो गुना एक्स गुना दो बाई, तो A square plus B square plus C square plus two A B, तो टू ए बी, ए में एक्स है, बी में दो बाई है, तो दो गुना एक्स गुना दो बाई लिख लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे बस एक एक बिंदु दे देंगे, तो इस इसका मतलब समझना है कि ये गुना में है। ठीक है, दो गुना एक्स गुना दो बाई, तो ये हो गया टू ए बी। अब लिखेंगे प्लस टू बी सी, तो टू बी, बी कौन है, टू बाई सी, सी में चार जेड, प्लस तो two A B plus two B C plus two C A, two C, C कौन है चार Z, two C A, A में है एक्स, तो x A square plus B square plus C square plus two A B two B C plus two C A, ठीक है। इस तरह इसको फॉर्मूला पे बैठा लेंगे। अब इसको हल कर लेंगे। तो x का वर्ग एक्स स्क्वायर, एक्स का वर्ग एक्स स्क्वायर प्लस दो बाई का वर्ग, तो दो का वर्ग चार, बाई का वर्ग बाई स्क्वायर, तो चार बाई स्क्वायर प्लस चार जेड का स्क्वायर यानी चार का वर्ग सोलह, चार का वर्ग सोलह, जेड का वर्ग जेड स्क्वायर, ठीक है, चार का वर्ग सोलह, जेड का वर्ग जेड स्क्वायर प्लस दो दूना चार, देखिए ये गुना में है तो दो दूना चार एक्स बाई, ये भी गुना में है तीनों, तो प्लस का चिन्ह देंगे क्योंकि यहाँ पे प्लस का चिन्ह है, तीनों गुना में है तो चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, सोलह बाई जेड प्लस चार दूना आठ, आठ जेड एक्स, जेड एक्स, ठीक है। तो इसका उत्तर आ चुका है एक्स स्क्वायर प्लस चार बाई स्क्वायर प्लस सोलह जेड स्क्वायर प्लस चार एक्स वाई प्लस सोलह बाई जेड प्लस आठ जेड एक्स। तो इस तरह इसको हल करेंगे प्रश्न पाँच का पहला। तो इसी तरीका से सब हल होगा। यहाँ पे जितना भी दिया हुआ है प्रश्न पाँच में, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, यानी सात प्रश्न है, तो सातों प्रश्न इसी तरह से हल होगा, इसी सूत्र का प्रयोग करेंगे। तो प्रश्न पाँच का दूसरा, माइनस दो एक्स प्लस तीन वाई प्लस दो जेड, माइनस दो एक्स प्लस तीन वाई प्लस दो जेड का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये भी देखिए A plus B plus C के होल स्क्वायर पे है, तो ए ए बराबर हो गया यहाँ पे माइनस दो एक्स, बी बराबर तीन बाई और सी बराबर दो जेड। तो A plus B plus C का होल स्क्वायर बराबर होता है A plus B plus C का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. तो इसी सूत्र का प्रयोग करेंगे प्रश्न पाँच के जितना भी प्रश्न है सातों में। तो ए के जगह पे यहाँ पे क्या है, माइनस दो एक्स, तो ए स्क्वायर यानी माइनस दो एक्स का वर्ग प्लस बी स्क्वायर तो तीन बाई, बी में कौन है तीन बाई, तीन बाई का वर्ग प्लस सी स्क्वायर यानी दो जेड का वर्ग, तो A square plus B square plus C square plus two A B, तो प्लस टू ए, तो ए में है माइनस दो एक्स तो माइनस दो एक्स, बी, बी में है तीन बाई तो टू ए बी, तो प्लस टू ए बी, ठीक है, गुना में है तीनों, क्योंकि यहाँ पे बिंदु दिए हैं तो समझना है कि गुना में है, ठीक है। Two A B plus two A B हो गया, plus two B C, two B में कौन है तीन बाई, सी में है टू जेड, तो two B C plus two C A, two C, C में कौन है टू जेड, ए में कौन है तो माइनस टू एक्स, ठीक है। तो A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, इस तरह से लिख लेंगे। अब इसको इसका उत्तर लिख लेंगे। तो माइनस दो एक्स का वर्ग है तो घात में दो है यानी सम संख्या है दो, तो बस माइनस हट जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो दो का वर्ग चार, एक्स का वर्ग x square, minus minus plus तो हो गया चार एक्स स्क्वायर इसका उत्तर, ठीक है। अब प्लस तीन बाई का वर्ग तो तीन तिहाई नौ, नौ बाई स्क्वायर, तीन बाई का वर्ग क्या हो गया नौ बाई स्क्वायर प्लस दो जेड का वर्ग तो दो का वर्ग हो गया चार और जेड का वर्ग यानी जेड स्क्वायर, तो चार एक्स स्क्वायर प्लस नौ बाई स्क्वायर प्लस चार जेड स्क्वायर हो गया, ठीक है। ये तीनों का वर्ग करने पे अब यहाँ पे है प्लस दो गुना माइनस दो एक्स गुना तीन बाई, तो देखिए यहाँ माइनस भी है तो प्लस माइनस क्या होता है माइनस, तो यहाँ पे माइनस का चिन्ह दे देंगे। तीन दूना छः, छः दूना बारह, तो बारह एक्स बाई यानी माइनस बारह एक्स बाई, यहाँ पे प्लस का चिन्ह है, अब यहाँ पे कोई माइनस का चिन्ह नहीं है तो प्लस का चिन्ह ही देंगे। तीन दूना छः, छः दूना बारह, तो बारह बाई जेड, बारह बाई जेड, बारह बाई जेड, ठीक है। अब यहाँ प्लस है और यहाँ माइनस है, देखिए तीनों गुना में है तो प्लस माइनस क्या होता है माइनस, तो माइनस का चिन्ह दे देंगे। दो दूना चार, चार दूना आठ, तो आठ जेड एक्स, आठ जेड माइनस आठ जेड एक्स। तो इसका उत्तर हो गया चार एक्स स्क्वायर प्लस नौ बाई स्क्वायर प्लस चार जेड स्क्वायर माइनस बारह एक्स वाई प्लस बारह बाई जेड माइनस आठ जेड एक्स। तो इस तरह इसको हल करेंगे। तो प्रश्न तीन, तीन ए माइनस सात बी माइनस सी का वर्ग, ठीक है, तीन ए माइनस सात बी माइनस सी का वर्ग, तो ए तो A plus B plus C का होल स्क्वायर पे इस पे भी सूत्र लगेगा। देखिए कैसे, इसको हम लिख सकते हैं तीन ए प्लस माइनस सात बी, ठीक है, इस इस तरह इसको लिख सकते हैं क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है, प्लस माइनस सी, देखिए इसको इस तरह हम लिख सकते हैं, ठीक है, इसको इस तरह लिख सकते हैं, यानी तीन ए प्लस माइनस सात बी प्लस माइनस सी का होल स्क्वायर। तो ए प्लस बी, बी में माइनस सात बी है और सी में माइनस सी है, ठीक है, यानी बी माइनस सात बी को कहेंगे और सी कहेंगे माइनस सी को। तो देखिए ये वाला सूत्र लग जाएगा इसमें भी, A plus B plus C का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. तो बस ए के जगह पे तीन ए रहेगा, बी के जगह पे माइनस सात बी और सी के जगह पे माइनस सी रहेगा, ठीक है। तो इसको हल कर लेते हैं। तो ए स्क्वायर, देखिए ए स्क्वायर यानी तीन ए का वर्ग plus B square plus B square यानी माइनस सात बी का वर्ग, यानी बी में बी के जगह पे क्या है माइनस सात बी प्लस सी स्क्वायर, तो सी के जगह पे माइनस सी है तो माइनस सी का वर्ग, तो A square plus B square plus C square प्लस टू ए बी, तो प्लस टू ए, ए में कौन है तीन ए, बी में है माइनस सात बी, प्लस ये हो गया two A B plus two B C, तो बी में कौन है माइनस सात बी, सी में है minus C, plus two C A, तो टू सी में है माइनस सी, ए में है तीन ए। अब देखिए इसको हल कर लेंगे, तो तीन ए का वर्ग तीन तिहाई नौ ए स्क्वायर। अब देखिए माइनस सात बी का वर्ग है तो घात दो है, यानी दो बार गुना होगा तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो प्लस का ही चिन्ह रहेगा। सात का वर्ग उनचास, बी का वर्ग बी स्क्वायर, माइनस सी का वर्ग हो जाएगा सी, सी स्क्वायर, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, वर्ग है, ठीक है, तो प्लस सी स्क्वायर लिख लेंगे। अब यहाँ पे माइनस है तो प्लस माइनस क्या होता है माइनस, तो माइनस का चिन्ह देंगे, सात इक्कीस, इक्कीस दूना बयालीस, तो बयालीस ए बी। अब यहाँ भी माइनस है, यहाँ भी माइनस है, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो प्लस का चिन्ह देंगे। सात दूनी चौदह, तो चौदह बी सी, सात दूनी चौदह बी सी। अब यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है, तो प्लस माइनस माइनस, तो माइनस का चिन्ह देंगे। तीन दूना छः, छः सी ए, छः सी ए। तो इसका उत्तर हो गया नौ ए स्क्वायर प्लस उनचास B square plus C square minus बयालीस ए बी प्लस चौदह बी सी माइनस छः सी ए। ठीक है, तो बस ध्यान से देख लेना है कि माइनस प्लस कहाँ पे है। ठीक है, जब भी इस तरह रहे तो ए के जगह पे तीन ए लिख लेंगे, बी के जगह पे माइनस सात बी क्योंकि माइनस है इसके साथ, और सी के जगह पे माइनस सी। देखिए इस तरह से लिख लेंगे। तो इसका उत्तर आ चुका है, कितना आया है नौ ए स्क्वायर प्लस उनचास B square plus C square minus बयालीस ए बी प्लस चौदह बी सी माइनस छः ए सी। ठीक है, तो इसी तरह से देखिए, इसी तरह से प्रश्न चार भी हल होगा, प्रश्न पाँच का चार भी पाँच भी, क्योंकि पहला दूसरा और तीसरा इसी के जैसा बस सातों हल कर लेना है। ठीक है, तो मुझे आशा है कि आप लोग इसको हल कर लीजिएगा।
चौथा, पांचवा, छठा और सातवां को, ठीक है, बस उसी तरह हल होगा। बस देखिए यहाँ पे ए के जगह पे माइनस एक्स रखना है, बी के जगह पे तीन बाई रखना है और सी के जगह पे जेड। इसमें ए के जगह पे ए, बी के जगह पे चार बी और सी के जगह पे माइनस पाँच सी। इसमें ए के जगह पे तीन ए, बी के जगह पे चार बी और सी के जगह पे पाँच सी। इस सातवां में ए के जगह पे चार ए, बी के जगह पे माइनस दो बी और सी के जगह पे माइनस तीन सी, ठीक है। तो बहुत ही आसान है, बस प्लस माइनस का ध्यान रखना है सभी में।